स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज के इस वीडियो में कुछ लेटेश्ट करेंट अफेयर के प्रशनों को लिया गया है ये प्रशन आपके आने वाले परिछाओं में पूछे जा सकते हैं सब्सक्राइब करिए इस्टेडी फर जौब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेश्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए तो प्रशनों का सिलसला सुरू करें उससे पहले आपको बता दे कि यहां पे कुल मिला के 20 से लगव 25 क्वेशन आएंगे आपके स्क्रीन पर एक समय पर एक question आपके screen पर होगा और आपको 2 second का समय मिलेगा आप इनी 2 second के दोरान आप अपना उतरह में comment करके बताते रहेंगे आप इसका video भी download कर पाएंगे और उसका link आपको इस video के description में दिया जा चुका है तो चलिए शुरू करते हैं ये video पहला question आपके screen पर किस देश ने 9 जून 2019 को National Strategy for Wellbeing 2021 स्विकार किया है और यहाँ पर आपको आपसर मिल जाते हैं अगर आपको पता है तो आप हमें comment करके बता सकते हैं इसके लिए सही उतर है UAE ये इस देश दोरा स्विकार किया गया है और ये है National Strategy for Wellbeing 2021 ये भी पूचा जा सकता है कि कब तो ये 9 जून 2019 को स्विकार किया गया अगला question कि हाली खबरों में रहा सिनाई प्रायदीप ये कौन से देश में इस्तित है तो जो ये सिनाई प्रायदीप की बात हो रही है ये है मिस्र में मिस्र में इस्तित है सिनाई प्रायदीप अभी ये लेटेश्ट में खबरों में रहा था अगला कोश्चन की प्रधान मंतरी सिरी नरेंदर मोधी 8 जून 2019 को मालदीव के यातरा के दोरान भारतेवा मालदीव के बीच कितने समझोते उपर हस्ताक्चर किये मतलब कि जब मोधी दूसरी बार प्रधान मंतरी बने है तो इन्होंने पहली यातरा जो किये किसी भी देश की ये है मालदीव और इसके बाद उन्होंने दूसरा जो देश है वो है स्रलंका तो सबसे पहले जब इन्हों मालदीव की यात्रा की तो वहाँ पे इन्होंने मालदीव और इंडिया के बीच कितने समझोतों पर हस्ताक्षर किया तो यहाँ पे 6 समझोतों पर हस्ताक्षर किया गया था भारत और मालदीव के बीच मालदीव से question पूछा जा सकता है क्योंकि यहाँ पे जो मोदी है यहाँ भारत के प्रधान मंतरी उन्होंने पहला देश चुना है यातरा करने के लिए दूसरी बार प्रधान मंतरी बनने के बाद जो मालदीव है इसकी जो संसद है इसको कहते हैं मजलिस और मजलिस इसलिए आपसे पूछा जा सकता है कि प्रधान मंतरी जी इस संसद को संबोधित भी किये थे अगला question किस राजने हाल ही में ग्री मंतरी के पत पर एक महिला की निउक्ति की है तो यह है आन्दप्रदेश और आन्दप्रदेश में अभी अभी जो लोकसभा का चुना हुआ है लोकसभा 2019 इसी के साथ बिधान सभा का भी चुना हुआ है आन्दप्रदेश में देखिए आन्दप्रदेश ही नहीं आन्दप्रदेश के साथ उड़ीसा और इसी तरह अवडाचल प्रदेश इन सब प्रदेशों का चुना हुआ है इसके साथ सिक्किम तो यहाँ पर जो आंध प्रदेश है इसके सियम बनाए गया है जगन मोहन रेड़ी और इन्होंने अपने ग्री मंतरी पत पे एक महिला की नियुक्ति की है तो यह आपसे पूछा जा सकता है अगला प्रदेशन की किस राज में अन्यदाता सुखी भवा के अस्थान पे YSR रैतू भरोसा यह इसकीम आरंब की गई है सबसे पहले यह जान लेजिए जो यह रैतू है इसका क्या मतलब है तो रैतू को का मतलब है किसान तो पहले यहाँ पे जो इसकीम चलाए जा रही थी उसका नाम था अन्यदाता सुखी भवा अब इसको चेंज करके इसका नाम रख दिया गया है YSR रैतू भरोसा तो यह चलाए गया है आंदर प्रदेश में इसके CM कौन है जगनमोन रेड़ी तो आगे बढ़ें उससे पहले आपके लिए आज का पहला कोश्चन आप हमें कमेंट करके बताए कि उडिसा के नौ निर्वाचित CM का नाम क्या है उडिसा के नौ निर्वाचित CM का नाम क्या है आपको बता दें कि ये लगतार पांच वी बार मुख्यमंत्री बने है उरिसा के और इनकी पार्टी है BJD अगला कोश्चन ये किस राज में पांच उप मुख्यमंत्रीयों की निउक्ती हुई है मतलब की मुख्यमंत्री तो ये की है लेकिन जो उप मुख्यमंत्री होंगे उनकी संक्या होगी पांच तो अभी तक आपने देखा था कि उत्तरप्रदेश में दो उपमुक्य मंत्री हैं लेकिन अब पांच उपमुक्य मंत्री बनाये गए हैं और यह है आंध्रप्रदेश यहां के सीम कौन है तो जगन मोहन रेड़ी यहां पर सरकार किसकी है YSR की सरकार है अगला कॉस्टिन की G20 देशğों के बित मंत्रीयों केंद्रिय बैंकों के गवर्नर की बैठक किस जगह पे 9. survivor 2019 को आयोजित हुई है जो G20 के देश है इनके बित मंत्री और केंद्रिय बैंकों के गवर्नर इन लोगों की बैठक हुई है 9 ज़ून को तो यह आपको बताना था क कहां पर हुई है तो यह हुई है जपान में और जपान में जगा कौन सा है तो फुकु ओवा जपान में यह हुई है बैटक किसकी बैटक हुई है तो G20 के जितने भी बित्यमंत्री है और इसके साथ जो केंद्री बैंक के गवर्नर है उन सभी की यह बैटक हुई है जपान में अगला question कि अफ्रिकी संग ने किस देश को जून 2019 में संग की सदस्टान लंपित कर दी है यहाँ पर जो जून 2019 में इसको अटा दिया गया है कहने का मतलब यह है यहाँ पर अटाया गया श्टुडान को अगला कोश्चन कि तिजानी मुहम्मद बंदे को सन्युक्तराष्ट महासभा के 74 में सेशन का प्रेसिडेंट निर्वाचित किया गया है ये कौन से देश के हैं मतलब कि जो UN है उसके हेड निर्वाचित किये गया है और इनका नाम है तिजानी मुहम्मद बंदे अब आपको बताना है कि ये कहां के है तो ये हैं नाइजिरिया के और इससे पहले जो बेखती थे उन वो थे पूर्टगाल के और ये भी पूछा जा सकता है कि ये कोवे हैं तो ये हैं 74 वे अगला कोश्चन 21 देश की फेडरल अथार्टी आफ आइडेंटिटी एंड सिटिजन सीप ने निवेसक अस्थाई प्रवासियर पडाली के तहट पहला गोल्डेन रेसिडेंस परमिट जारी किया है तो ये है संयुक्त अरब अमिरात अगला कोश्चन कि अबनेतरी सीला को अगला कोश्चन के प्रथम SDG Gender Index जो हाल ही में जारी हुआ था इसमें भारत को कौन सी रैंकिंग मिली है अगर आपने हमारा पुराना वाला वीडियो देखा हो तो आप इसका उत्तर बड़े असानी से दे पाएंगे क्योंकि उस वीडियो में भी हमने इस question को कबर किया था, यहाँ पे जो gender index है इसमें भारत का पंचानवेवा ranking है अगला question कि निपाह वायरस का प्राकरतिक host कौन सा है मतलब किस में यह पाया जाता है किस से सुरू होता है अब यह भी केरल में इसके कुछ लच्छट देखने को मिले थे पिछली साल भी केरल में देखने को मिला था तो यह है fruit bat fruit bat है इसका एक प्राकरतिक host host मतलब कि जिस पे यह रह सकता है जहां से इसकी सुरूआत होती है अगला question एक इस देखने मई 2019 में monkey parks का मामला सामने आया था monkey parks अभी तक आपने cow parks सुना था लेकिन यह monkey parks है तो यह मामला आया था शिंगापुर में देखे इस वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आपको बता दें कि आप इसका पीडियो भी डाउनलोड कर पाएंगे और आप इस वीडियो को जरूर लाइक करिए अगला question है कि रूमा गुहा थाकुरता नाम देखिए रूमा गुहा थाकुरता जिनका हाल में ही ध्यानत हो गया था हो क्या थी तो यह एक संगितकार थी अगला question कि भारत के कितने हवाई अड्डो पर संपूर बाड़ी स्कैनर अस्थापित करने की घोषड़ा की गई है मतलब कि जब आप हवाई अड्डो से पास होंगे तो आपको यह थैसलेटी से गुजरना होगा संपूर बाड़ी स्कैनर से तो यहाँ पर भारत के लगवग 84 अड्डो पर जो 84 हवाई अड्डा है वहाँ पर यह एस्थापित करने की घोषड़ा कर दी गई है अगला question कि उद्धोग पती ब्रिज मोहन खेतान जिनका की 92 वर्स की उम्र में जान्त हो गया ये किस समू से संबंदित थे तो ये थे बिलियमसन मेगर समू से अगला question कि नाइब भूगले ने 1 जून 2019 को किस देश के राष्टपती पद की सपत लिया है नाइब भूकेले तो ये लिया है इन्होंने अल सलवाडोर का अब आज के लिए आपका दूसरा question इस समय ICC के अध्यक्ष कौन है ये question इसलिए आ जाता है क्योंकि इस समय जो ICC का अभिस्तो कप क्रिकेट हो रहा है पुरुस का ये चल रहा है इसलिए ये question आपसे पूचा जा सकता है ICC के chairman कौन है इस समय आप कमेंट करके हमें बताईए अगला question की हाली खबरों में रहा CCR5 CCR5 ये क्या है तो देखे यह एक प्रकार का जीन है जो मतलब की पौधों का एक जीन है और इसका नाम है CCR5 अगला question की हाली में किस सार को भिस्व का दछिड सार का दर्जा दिया गया मतलब की भिस्व में सबसे दछिड में रहने वाला सार आए ये है पूर्थो बिलियम्स पूर्थो बिलियम्स इसको मिला है भिस्व का दछिड तम राजी का دर्जा अगला question की मात्मा काधी की एक सो पचासवी जैनती के उसर पे किस में इस्तित भारती दूतावास ने सांती के लिए गाधी साइकल रहली साथ चून दो हजार निस को निकाली तो यह निकाला गया साओधी अरब के द्वारा अगला कोईश्चन 21 देश्ट ने प्रजान मंतरी नरेंदर मोदी को अपना सरोच सम्मान आडर आप दो दिश्टी ग्रूल आप इजुदीन इससे सम्मानित किया है तो यह प्रजान मंतरी मोदी को मिला था मालदीव के द्वारा और यहाँ पे मालदीव से और भारत में 6 समझोते पर अस्ताक चरूए है मोदी दूसरी बार प्रजान मंतरी बनने के बाद सबसे पहले मालदीव की यात्रा किये अगला कोश्चन कि भारत का प्रत्थम Patriculated Why प्रदूसर कारुबार,-कार्य करम किस सहर में सुरू किया गया तो ये सुरू किया गया गुजरात में अगला कोश्चन कि दीधिया Basic दिभ्यान सम्मेलन मतलब कि Second Global Disability Summit ये कहां पे आयूजित हो रहा है तो यह हो रहा है ब्यूनेस आइरस में ब्यूनेस आइरस में हो रहा है सेकेंड ग्लोबल डिसेबिल्टी सब्मिट अगला कोश्चन की जस्पाल इंदर सिंग कालरा जिनका की अभी द्यानत हो गया है एक 70 साल की उम्र में यह मतलब क्या थे तो यह एक चेप थे अगला कोश्चन की SEO सम्मिलन 2019 कहां पे हो रहा है तो यह हो रहा है विमसेक यानि किग्रिस्तान में किग्रिस्तान में हो रहा है और यहां पे भारत के तरप से प्रदान मंतरी नरे नर्मोधी भाग लेने के लिए गय हुए है अगला कोश्चन की 200 परिया और दिवस 2019 की थीम क्या है तो जो 200 परिया और दिवस 2019 है इसकी थीम है वायू प्रदूसर्ड वाय प्रदूसर्ड है इस बार जो 200 परिया और दिवस 2019 मनाया गया इसकी थीम है वाय प्रदूसर्ड तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही आप इस वीडियो को लाइक करिए आपको बता दें कि आप इसका पीडियो भी डाउनलोड कर पाएंगे लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्सर में दिया जा चुका है